हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड ज्ञानकोश आज भाग चार है और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं ऋ वर्ण ए और ऐ से शुरू होने वाले जितने भी शब्द हैं राज्य के संदर्भ में, उनके बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे। देखिए, उत्तराखंड ज्ञानकोश में हमेशा की तरह आज भी बोलना चाहूँगा, उत्तराखंड ज्ञानकोश ना कि परीक्षा दृष्टि से उपयोगी है, वरन उत्तराखंड के सभी आपका जो सामाजिक एक हिसाब से देखा जाए जो सोशल अवेयरनेस है उसके लिए भी महत्वपूर्ण है कि आप अपने राज्य को कितने करीब से जानते हैं। जो लोग देखिए Ukpsc की तैयारी कर रहे हैं, साथ में लोअर पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों को भी इंटरव्यू में ये सहायता देगा। इंटरव्यू में मैं भी पूछा जा सकता है आपकी संस्कृति के बारे में, ऐसे शब्द वहाँ पे लाए जा सकते हैं पैनल के द्वारा जो आपने कभी सुने ही ना हो, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। साथ ही Uksssc आए दिनों यहाँ से क्वेश्चन बना रहा है, तो उत्तराखंड ज्ञानकोश ये सीरीज सबसे महत्वपूर्ण होगी। जिस दिन इसके पूरे पार्ट कंप्लीट होंगे ये मान के चलेगा आप उत्तराखंड सामान्य ज्ञान का 80% भाग उस दिन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखेंगे आज भाग चार में और री ए और आई वर्ण इसमें देखेंगे हम। तो सबसे पहला इसमें शब्द है ऋषिकेश। तो सुना हुआ शब्द है, ऑब्वियसली कई बार आपने पढ़ा होगा, परीक्षा वाली बुक में भी दिया है, अन्य काफ़ी पुस्तकों में इस प्लेस का वर्णन है ऋषिकेश। तो गंगा तट पर स्थित है ऋषिकेश, ध्यान रखेंगे। ठीक है, गंगा और चंद्रभागा के संगम पर स्थित है और देहरादून का एक शहर है ऋषिकेश, ध्यान रखेंगे। ठीक है, इसका प्राचीन नाम था कुब्जामरक। कई बार एग्जाम में पूछा गया कि कुब्जामरक किसका प्राचीन नाम था, तो ये ऋषिकेश का प्राचीन नाम है। वर्तमान में काफ़ी फेमस है ऋषिकेश, इसको विश्व की योग राजधानी भी कहा जाता है। अगर आप ऋषिकेश में विजिट करते हैं तो आप वहाँ पे पाएंगे आध्यात्मिक जो बड़े-बड़े लोग हैं वो ऋषिकेश में आकर बसना पसंद करते हैं। साथ ही ऋषिकेश और फेमस है, वहाँ पे कई मशहूर पर्यटन स्थल हैं, लाइक त्रिवेणी घाट है, वहाँ पे लक्ष्मण झूला है। ठीक है, तो काफ़ी एक मनोरम प्लेस है ऋषिकेश, तो ध्यान रखेंगे। यहाँ पे महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि प्राचीन नाम कई बार पूछा जाता है कुब्जामरक, और विश्व की योग राजधानी किसका उपनाम है, तो ये ऋषिकेश का उपनाम है। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे ऋषि गंगा। तो देखिए, ऋषि गंगा गढ़वाल मंडल के चमोली जनपद की नीति घाटी में प्रवाहित होती है ये नदी। इसका उद्गम होता है नंदा पर्वत से। और ध्यान रखने तथ्य, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट Uksssc के एग्जामों के लिहाज से कि उत्तराखंड राज्य की किस नदी को गोल्डन गंगा कहा जाता है, गोल्डन रिवर कहा जाता है। ठीक है, तो स्वर्ण गंगा के नाम से फेमस नदी है ऋषि गंगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। और कहाँ पर बहती है याद रखें, चमोली जनपद की नीति घाटी में। नंदा देवी या नंदा पर्वत, माफ कीजिएगा, नंदा पर्वत से इसका उद्गम होता है।
नेक्स्ट देखिए ऋषि प्रयाग। तो देखिए उत्तराखंड में काफ़ी प्रयाग है, सबसे फेमस तो है पंच प्रयाग, उसके बाद अन्य प्रयाग में हो गया केशव प्रयाग, इंद्र प्रयाग हमने प्रीवियस पार्ट में डिस्कस किया। आज यहाँ पे जानेंगे आप ऋषि प्रयाग भी है उत्तराखंड में, ठीक है। तो ऋषि प्रयाग की लोकेशन है देखिए चमोली जनपद के नीति घाटी में ही <coughs> स्थित है ऋषि प्रयाग, और यहाँ पर संगम होता है पश्चिमी धौली गंगा व ऋषि गंगा, जो कि अभी हमने पढ़ा ऋषि गंगा के बारे में। ऋषि गंगा पश्चिमी धौली गंगा से संगम बनाती है ऋषि प्रयाग नामक स्थान पर, ठीक है। और यहाँ पर एक नंदा देवी का प्राचीन मंदिर भी स्थित है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए एक हथिया देवाल, ठीक है। तो एक हथिया देवाल देखिए ये काफ़ी बार आ, आप देखा होगा आपने यूके जीके के जो हमारे क्विज आते हैं वहाँ पे भी वन लाइनर में भी मैंने इसको डिस्कस किया है। एक हथिया देवाल जो है एक अद्भुत और शानदार नमूना है शिल्प कला का, और एक ही बड़े पत्थर पर उकेरा गया है ये पूरा देवालय, ध्यान रखेंगे, एक बड़े विशाल चट्टान पे, इसलिए ये आकर्षण का प्रमुख केंद्र है। और देखिए यह स्थित है पिथौरागढ़ जन पिथौरागढ़ जनपद से 55 किलोमीटर दूर एक कस्बा है थल कस्बा। थल कस्बा जो कि पूर्वी रामगंगा के तट पर बसा हुआ है, जहाँ पे थल मेला भी आयोजित होता है। ये एग्जामों में पूछा जा चुका है पूर्व में। तो यहाँ पे इसकी लोकेशन है एक हथिया देवाल की, ठीक है। देवाल का मतलब देवालय से है। यहाँ पे बोला जाता है कि कत्यूर शासन में कोई एक ऐसा उत्कृष्ट मिस्त्री था, राजा को लगा कि जैसी हमारी स्थापत्य कला है इसको ये और अन्यत्र ना फैला दे। राजा ने ऐसा सोचकर उसका हाथ कटवा दिया एक, ठीक है। लेकिन बोला जाता है इतनी उसके अंदर इतनी इतना कॉन्फिडेंस और इतना उसने दिखाया प्रदर्शन राजा को कि एक हाथ से ही इस देवालय का निर्माण कर दिया। तो इसलिए कालांतर में फेमस हो गया एक हथिया देवाल नाम से, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लोकेशन याद रखनी है आपने, सिंपली लोकेशन पूछेगा यूके ट्रिपल एस सी या Ukpsc अपनी एमसीक्यूज में कि एक हथिया देवाल किस स्थान पर है, ठीक है। तो थल में है ये, पिथौरागढ़ जनपद। अगला है देखिए एक हथिया नौला, ठीक है। तो एक हथिया देवाल का निर्माण जिस राजमिस्त्री ने करा था, ठीक है, जिस कलाकार ने किया था, बोला जाता है कि उसी ने इस एक हथिया नौले को भी बनाया था। लेकिन एक हथिया देवाल थल में स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में, तो एक हथिया नौले की लोकेशन है बडोला ग्राम, ठीक है, ध्यान रखेंगे बडोला ग्राम है चंपावत में एक ढकना बडोला ग्राम, यहाँ पे लोकेशन है इसकी एक हथिया नौले की, ठीक है। ये एक जलाशय, नौले का मतलब क्या होता है ध्यान रखेंगे, नौला जो होता है ये बावड़ी है, ठीक है। उत्तराखंड में बावड़ी को नौला कहा जाता है स्थानीय लैंग्वेज में। नौले की मैं बात करूं तो देखिए चारों तरफ से पत्थरों की एक टैंक बनाया जाता है, इंटरनल टैंक होता है, ऐसे ऐसे टैंक होता है और इस तलहटी में पानी जमा होता है रिस रिस कर। कहने का मतलब नौले को हम सिंपली बोल सकते हैं एक नेचुरल रेफ्रिजरेटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे नेचुरल फ्रिज है ये उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्रों में, ठीक है। तो एक हथिया नौला इसकी लोकेशन है चंपावत जनपद में, ध्यान रखेंगे। एक हथिया दीवाल थल में है, एक हथिया नौला चंपावत में है।
नेक्स्ट है देखिए एकेश्वर महादेव मंदिर। तो एकेश्वर महादेव मंदिर केदारखंड के पांच शिव पीठों में प्रसिद्ध एकेश्वर महादेव का देवालय पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। और बोला जाता है कि इसकी स्थापना की थी 808 में, ठीक है, 808 ईस्वी में आदि गुरु शंकराचार्य ने, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आदि गुरु शंकराचार्य उत्तराखंड आए थे, काफ़ी यहाँ पे मंदिरों का उन्होंने नींव रखी और केदारनाथ में ही उन्होंने अपने देह को त्यागा था। तो आदि गुरु शंकराचार्य का एक विशेष संबंध रहा उत्तराखंड राज्य से। तो एकेश्वर महादेव की स्थापना का श्रेय भी आदि गुरु शंकराचार्य को ही दिया जाता है। और इसकी लोकेशन याद रखें, एकेश्वर महादेव मंदिर है पौड़ी गढ़वाल में। नेक्स्ट देखिए एगास, ठीक है। तो एगास क्या है? तो एगास सिंपली एक बोल सकते हैं यहाँ पे पशुओं का उत्सव है, ठीक है। उत्तराखंड के जो कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्र हैं, यहाँ पर देखिए आपको पता है पर्वतीय अंचलों में आपने देखा होगा कोई भी ऐसा घर नहीं होता जिस घर में पशु ना हो, लाइक गाय, भैंस, बकरियाँ, ठीक है। तो इन पशुओं के सम्मान में पर्वतीय अंचलों के लोगों ने एक त्यौहार शुरू किया, एक उत्सव शुरू किया जिसको एगास कहा जाता है, ठीक है। और इसको मनाने का एक फिक्स टाइम होता है, हरिबोधिनी एकादशी को ये एगास पर्व मनाया जाता है। इस दिन क्या किया जाता है, जो गाय भैंस वगैरह होते हैं उनके सींगों में तेल लगाया जाता है और उनको अच्छे अच्छे जैसे आटे की लोइयाँ वगैरह और अच्छे अच्छे घर से भी बना के पकवान वगैरह खिलाए जाते हैं, ठीक है। पूजा वगैरह भी होती है उनकी। तो ये है एगास पर्व। ये आपका अगर क्वेश्चन आता है Ukpsc में ऐसे क्वेश्चन बनते हैं संस्कृति वाले पोर्शन में कि उत्तराखंड में प्रचलित एगास क्या है, एक घास है, एक पहाड़ है, एक नदी है, एक पर्व है, तो आपने ध्यान रखना है ये एक पशु पर्व है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एबट माउंट। तो एबट माउंट एक पिकनिक स्पॉट है जिसकी लोकेशन है चंपावत जनपद में, लोहाघाट से आठ किलोमीटर दूर है। और एबट माउंट में अगर आप जाएंगे तो काफ़ी हाइट में स्थित ये प्लेस है एबट माउंट। और यहाँ पे जाके लगता है कि हिमालय की चोटियाँ जैसे छोटी पड़ गई हों, काफ़ी अच्छा व्यू यहाँ से दिखाई देता है, ठीक है। और बोला जाता है कि यहाँ पे सबसे पहले अपना घर बनवाया था किसने, एक ऑस्ट्रेलियन व्यक्ति था सर एबट, ठीक है, ध्यान रखेंगे। यहाँ पे सबसे पहले उसने अपना आवास बनाया, इसलिए इस प्लेस का नाम बाद में क्या हो गया, एबट माउंट, ठीक है। तो एबट माउंट वैसे भी दिलचस्प है, यहाँ पे काफ़ी कहानियाँ भी जुड़ी हुई हैं। लोगों का मानना है कि यहाँ पे अन्य भी कुछ क्वार्टर वगैरह बनाए गए हैं और कोई बोला जाता है कि एक बार यहाँ पे कोई पागल डॉक्टर भी रहता था, ठीक है, जो कि उससे जुड़े हुए काफ़ी डरावने किस्से हैं इस प्लेस से जुड़े हुए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, अगर आप वहाँ पर विजिट करते तो काफ़ी अच्छी लोकेशन है एबट माउंट में। लेकिन आपने यहाँ पे ध्यान रखना है, एबट माउंट जो प्लेस है इसको बसाने का श्रेय किसको जाता है, सर एबट को। कहाँ से था सर एबट, यहाँ पे गलती ना करें, ब्रिटिशर्स लेते हैं बहुत से लोग इसको, ये ऑस्ट्रेलियन था, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट है देखिए एलरियाठी, ठीक है। तो एलरियाठी क्या है? तो एलरियाठी जो है ये एक लोक उत्सव है, लोक पर्व है। देहरादून जनपद के जनजातीय जौनसार बावर के लाखामंडल स्थित उदपाल्टा गांव में दशहरे के दिन मनाए जाने वाला एक लोक उत्सव है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो एलरियाठी क्या है? एक लोक उत्सव है जो कि जौनसार बावर के लाखामंडल में एक गांव है उदपाल्टा गांव, वहाँ पे मनाया जाता है ये, ठीक है। दशहरे के दिन, जो अंतिम दशहरे का दिन होता है, रावण दहन वाला दिन होता है, उस दिन ये सेलिब्रेट होता है एलरियाठी। नेक्स्ट देखिए एड़ी या अहेरी, ठीक है। तो एड़ी क्या है? देखिए उत्तराखंड में बहुपूजित लोक देवता है एड़ी, जो कि गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल में काफ़ी प्रसिद्ध है ये देवता, ठीक है। और बोला जाता है कि ये देवता जो होते हैं ये पशुओं के रक्षक होते हैं, पशुचारकों के रक्षक होते हैं, ठीक है। तो इसलिए मुख्य रूप से इसे पशुचारक वर्ग का ही देवता माना जाता है एड़ी देवता को। उत्तराखंड के, मैंने बोला है आपको काफ़ी पहले भी कई वीडियोज़ में आपको बोला होगा, उत्तराखंड देवभूमि है, ठीक है। यहाँ पर प्रति किलोमीटर में आपको एक छोटा या बड़ा मंदिर जरूर देखने को मिलेगा। तो उसी बात को साबित करते हैं यहाँ पे एड़ी देवता के मंदिर। उत्तराखंड के अगर कुमाऊनी क्षेत्रों में या गढ़वाल के पहाड़ी क्षेत्रों में आप जाएंगे तो वहाँ पे हर घर के लोगों का एक ना एक ये थान या मंदिर देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। लेकिन आपने एग्जाम दृष्टि से याद रखना है, एड़ी जो देवता हैं, बहुपूजित लोक देवता हैं, ये पशुचारक वर्ग के मुख्यतः देवता हैं। नेक्स्ट देखिए एड़ी देव। तो एड़ी देव देखिए ध्यान रखेंगे, देवस्थल है एक। तो एड़ी देव ये देवस्थल स्थित है अल्मोड़ा जनपद के लमगड़ा विकासखंड के कुटौली ग्राम में, ठीक है। तो अल्मोड़ा का कुटौली ग्राम है जो कि लमगड़ा तहसील के अंतर्गत आता है, विकासखंड तहसील दोनों है लमगड़ा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर शिवरात्रि को एक भव्य मेले का आयोजन भी होता है, तो शिवरात्रि पर मेला लगता है यहाँ पे, ठीक है, एड़ी देव में। नेक्स्ट देखिए एड़ी धुरा, ठीक है। तो एड़ी धुरा कहाँ पे स्थित है? तो ये भी देवालय है एक, और एड़ी धुरा जो देवालय है इसकी लोकेशन है लुआकोट नामक प्लेस पर। लुआकोट एक प्लेस है चंपावत जनपद के अंतर्गत, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट वर्ड है देखिए ऐपण। तो ऐपण तो आपको मैंने बता ही दिया है, लास्ट टाइम मैंने आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर भी बताया था, जहाँ पे मेरी उत्तराखंड की लोक संस्कृति वाला एक कोर्स चल रहा है, उसके अंतर्गत मैंने आपको उत्तराखंड की चित्रकला के संबंध में पूरा टॉपिक दिया था। तो उत्तराखंड में प्रचलित एक लोक चित्रकला है ऐपण, ठीक है। और राज्य के जो मांगलिक कार्य होते हैं, जैसे पूजा होती है, कथाएँ होती हैं, जन्म उत्सव होता है, जन्म संस्कार, विवाह संस्कार वगैरह में ऐपण का एक खास महत्व है, ठीक है। तो राज्य के मांगलिक कार्यों में इस चित्रकला को उकेरा जाता है। दीपावली के दिन स्पेशली इस चित्रकला को बनाया जाता है राज्य के काफ़ी घरों में, ठीक है। ऐपण आकृतियाँ, साथ ही इसमें लक्ष्मी की आकृतियाँ, लक्ष्मी के पद चिन्ह वगैरह काफ़ी एक फैली हुई यहाँ पे लोक चित्रकला है ऐपण उत्तराखंड राज्य में, ठीक है। ये एक हिसाब से देखा जाए, अगर कंपैरिजन करें हम, ऐपण जो चित्रकला है ये सेम लाइक है जो अल्पना होती है बंगाल में, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ही ये बनाए जाते हैं यहाँ पे। और साथ ही ऐपण में अगर मैं नेचुरली बात करूँ, इसको बनाने के लिए यूज होता है भीगे हुए चावलों को पीसा जाता है। तो भीगे हुए चावलों को पीसने के बाद उसको बोलते हैं बिस्वार, ठीक है। तो उस घोल से फिर चित्र उकेरे जाते हैं घर की देहरियों में, आ, मंदिर की चौकी में, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण है। लेकिन आज की डेट में मैं बात करूँ, समय जैसे जैसे आधुनिक हो रहा है, बिस्वार की जगह, चावल की बिस्वार की जगह ये प्लेस ले लिया है सिंथेटिक पेंट ने। अब लोग आजकल पेंट से ऐपण कलाएँ बनाते हैं अपने घरों में, ठीक है। तो ऐपण क्या है, एक चित्रकला है उत्तराखंड राज्य में, ठीक है। तो गाइज ये था आज उत्तराखंड ज्ञानकोश भाग चार, जहाँ पे हमने री, ए और ऐ वर्ण से शुरू होने वाले शब्दों के बारे में चर्चा की। ऐसे ही ये सफ़र आगे बढ़ते रहेगा उत्तराखंड ज्ञानकोश वाला। और इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ, Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरा एक कोर्स चल रहा है चंद वंश, तो उस कोर्स को आप देखना ना भूलें। वहाँ पर मैंने काफ़ी राजाओं को कवर करवा लिया है आपको। साथ ही आप इंटरेस्टिंग फैक्ट जानेंगे चंद शासकों के बारे में। उसके बाद जल्दी ही वहाँ पे चंदों की सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक व्यवस्था के टॉपिक भी आएंगे। तो Unacademy लर्निंग ऐप पर भी फॉलो करें। और Unacademy लर्निंग ऐप पर फॉलो करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखें, वहाँ पे मैंने लिंक दिया है अपनी Unacademy प्रोफाइल का, ठीक है। और साथ ही देखिए वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। और जल्दी ही मिलूंगा आपको मैं एक अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।